नमस्कार साथियों, मैं विष्णुकांत उपाध्याय आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel The Historika पर। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। साथियों, BBAU PG admission को लेकर मैं आप लोगों को सारी अपडेट जो है इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो को आखिरी तक देखिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर लीजिएगा, क्योंकि अब आपको CUET PG की पल पल की अपडेट मिलने वाली है। तो मेरे प्यारे साथियों, जैसे कि आप लोगों को पता है कि BBAU PG admission का जो प्रोसेस है वह जल्द ही शुरू होने वाला है। इन्होंने अपना काउंसलिंग और रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है उसको ख़त्म कर लिया है। अब आप लोगों के मन में एक प्रश्न चल रहा है कि correction window open होगा कि नहीं होगा, क्योंकि अभी तक BBAU ने correction window open नहीं किया है और ना ही correction window को लेकर कोई भी खबर BBAU की तरफ से निकल के सामने आ रही है। इसी के साथ साथ पहले राउंड की जो cut-off है वह कब तक आएगी, आपका admission portal कैसा दिखेगा और साथ ही आपको अपने कोर्स का फ़ी पेमेंट जो है वह कहाँ से करना होगा, आपको BBAU में एडमिशन मिल गया है यह आपको कैसे पता चलेगा, तो इन सारी चीज़ों के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इसलिए मैं बार-बार कह रहा हूँ कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए भाई वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, यह जो है B B A U dot A C dot in Baba Saheb Bhimrao Ambedkar विश्वविद्यालय लखनऊ, इसके दो कैंपस हैं। पहला कैंपस लखनऊ में और दूसरा कैंपस जो है अमेठी में स्थित है। और यहाँ पर पीजी के लिए लगभग 2000 सीटें जो हैं हर साल भरी जाती हैं अलग-अलग कोर्स के लिए। और इस बार जो है लगभग 28,000 के आसपास बच्चों ने पीजी कोर्स में रजिस्ट्रेशन कराया है बाबा साहब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ में। अब हम बात करेंगे कि इनके correction window के बारे में, क्योंकि आप लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। तो देखिए भाई, करेक्शन को लेकर अगर मैं आप लोगों को जानकारी दूं तो आज जो है हमने खुद कॉल करके वहां पर बात किया और ऐसा मुझे उधर से पता चला कि correction window को लेकर अभी हम लोगों को भी कोई अपडेट नहीं मिली है। तो हो सकता है कि डायरेक्ट आपका रिजल्ट अगले वीक में आए, ठीक है, यानी कि correction window न ओपन करके ये लोग डायरेक्ट रिजल्ट जारी करने की बात कर रहे हैं, वो भी कब, अगले वीक में, यानी कि अगले सप्ताह में जो है आपके रिजल्ट को आने की उम्मीद जो है जताई जा रही है बाबा साहब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय की तरफ से। हमने आज कॉल करके बात किया, ठीक है ना, कोई इधर उधर की बातें मैं आप लोगों को नहीं बता रहा हूँ, जो कॉल पे हमें पता चला उसी के आधार पर मैं आप लोगों को जानकारी दे रहा हूँ। हमने अपने एक स्टूडेंट से वहाँ के एक टीचर का नंबर लिया और फिर हमने बात किया जो कि एडमिशन कमेटी में है, तो उनकी तरफ से ऐसा जो है सुनने को आया है। अब थोड़ा सा हम लोग admission portal के बारे में बात कर लेते हैं कि भाई admission portal आप लोगों का कैसा दिखने वाला है।
तो मेरे प्यारे साथियों, जैसे कि आप लोगों को पता है कि BBAU इस बार समर्थ पोर्टल के थ्रू एडमिशन ले रहा है 2024-25 वाले सेशन के लिए। बट BBAU ने पिछले साल भी अपने यहाँ एडमिशन समर्थ पोर्टल से ही लिया था। जैसे कि आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा PG admission CUET 2023-24। तो इसी वेबसाइट पे जाना है आपको, B B A U C U E T dot Samarth dot E D U dot in. यह जो है B B A U P G admission का ऑफिशियल वेबसाइट है और यहीं पर आपको बार-बार विजिट करना होगा। यहाँ आपको लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है मेरे प्यारे साथियों, तो इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पर सी यू ई टी का एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा जो है डालने को कहा जाएगा। इसको डाल के लॉगिन करना है और जैसे ही आप लॉगिन करेंगे मेरे प्यारे साथियों, आपका पोर्टल ओपन होकर आ जाएगा। Profile, select programme, C U E T score card और माई पेमेंट्स, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको एक बार चेक कर लेनी है। जैसे ही चेक करके इसी में आप नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे मेरे प्यारे साथियों, इधर आपके प्रोग्राम का नाम दिया रहा, रहा है और इधर एक्शन दिया हुआ है और साथ ही इधर रिसिप्ट है, ठीक। तो यहाँ देख सकते हैं पे एडमिशन फ़ी, यानी कि जैसे ही आपका एडमिशन होगा तो आपको एडमिशन फ़ी पेमेंट करने का ऑप्शन आपके पोर्टल पर आ जाएगा BBAU में, ठीक है, कि कहाँ पर, BBAU में। तो इसलिए आपको अपने पोर्टल को लगातार चेक करते रहने की ज़रूरत है, क्योंकि अब जल्द ही आप लोगों का रिजल्ट आने वाला है। अगर correction window आएगा तो इसको लेकर इनके वेबसाइट पे एक दो दिन में नोटिस आ जाएगी। वैसे बहुत कम ही संभावना है कि अब BBAU की तरफ से correction window open किया जाए, ऐसा वहाँ के टीचरों का कहना है, ठीक। तो ये चीज़ें हुई पे एडमिशन फ़ी। इसके बाद जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा, यह जो है आपका पोर्टल है। पे एडमिशन फ़ी पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने जो है कुछ इस तरह से ओपन होकर आएगा और ऊपर में आपके प्रोग्राम का नाम दिया रहेगा, ठीक है ना, यानी कि किस कोर्स के लिए आप फ़ी पेमेंट कर रहे हैं और कितना पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो चौवन सौ रुपये जो है एम ए हिस्ट्री के लिए लग रहा है Lucknow campus BBAU के लिए, ठीक। तो यहाँ से जो है मेरे प्यारे साथियों आपको पेमेंट कर लेना है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि फॉर्म नंबर आपका दिया गया है, प्रोग्राम का नाम है और एडमिशन कैटेगरी है, स्टेटस है और लास्ट डेट ऑफ पेमेंट है, ठीक है। तो इस तरह से ही आपको इस बार भी सारी चीज़ें करनी है, तो इसलिए परेशान नहीं होना है। मैंने पहले ही बता दिया आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें। अगर अब भी कोई गड़बड़ी आप लोग करेंगे तो ये आप लोगों की गलती है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि इधर उधर के वीडियो को देखने से बचिए और इसी चैनल को आप लोग फॉलो करिए। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आप सभी लोग अच्छे विश्वविद्यालय में एडमिशन पालें। और ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी के लिए मेरे प्यारे साथियों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को अपने दोस्तों के बीच जरूर से शेयर कीजिएगा, क्योंकि उनके लिए भी यह वीडियो काफ़ी लाभदायक होने वाली है। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।